हेलो students my name is Manisha and welcome to my youtube channel students आज का जो हमारा topic है उसको जो है उसका नाम बताने से पहले हम थोड़ा सा discuss कर लेते हैं कि जैसे कि हम जब business हमारे पास business होता है हमारे पास ठीक है तो business हमारे पास जो है वो अलग-अलग parts में जो है divide होता है ठीक है तो उन सभी parts को जो है उन सभी parts का हम analyze कर करने के लिए हम जो है method का यूज करते हैं उस method को हम क्या बोलते हैं product mix grid तो अब देख लेते हैं कि product mix grid में हमारे पास क्या आएगा तो basically जो product mix grid है जिसे हम हिंदी में बोलते हैं उतपाद मिश्रन grid इस method के according प्रतेक व्यवसाइक इकाई या विशिष्ट उतपाद बजार को द्वी मारगिये grid पर जो है अंकित किया जाता है ठीक है तो यही है students आज का हमारा जो topic ठीक है तो इसमें product mix grid में जो है दो हम analyze करेंगे जिसमें हमारे पास सबसे पहले आएगा BCG portfolio analysis और second हमारे पास है GE model ठीक है इनका जो हम use करेंगे इस method में ठीक है तो अब हम देख लेते हैं कि BCG portfolio हमारे पास क्या होता है तो students यह जो हमारा topic है BCG portfolio का यह exam में जो है बहुत बार जो है पूछा जाता है ठीक है तो यह आपके पास 4 marks में भी आ सकता है और 7 marks में भी आ सकता है ठीक है तो देख लेते हैं BCG जो portfolio है इसका पूरा नाम Boston consulting group business metrics है ठीक है जो BCG है BCG portfolio का पूरा नाम हमारे पास क्या है Boston consulting group business metrics है ठीक है इसे growth share metrics भी जो है कहा जाता है इस method के according company के परतेख business को परतेख व्यावसाय को बाजार वरिधी एव बाजार भाग का सवधानी पूर्वक visualization किया जाता है ठीक है BCG जो portfolio है उसमें हम basically करते क्या है उसमें जो एक company है हमारी company के परतेख व्यावसाय मतलब कि जो हमारे पास company है और वो जो business कर रही है ठीक है तो BCG जो हमारा portfolio है उसमें जो है हम matrix जो होती है उसमें तो उसको जो है हम चार भागों में जो है डिवाइड करते हैं ठीक है जिसमें हमारे पास सबसे पहले आएगा star second हमारे पास है question mark and third है cash cards और cows and fourth है dogs ठीक है तो इन matrix का जो है हम use करते हैं BCG portfolio में ठीक है तो star जो हमारे पास होता है star में हमारे पास क्या आएगा जो star है उतपाद विकास चकर के विकास सबंदित है ठीक है जो यह star है हमारा यह product development cycle से जो है यह cycle से जो है यह related है ठीक है second है इसमें कोशन मार्क कोशन मार्क में क्या आता है इसमें समाननेता जो है नए बिजनस आते हैं ठीक है जो कोशन मार्क है इसमें हमारे पास क्या आता है इसमें जो है बेसिकली इसमें जो है नए बिजनस आते हैं ठीक है थर्ड हमारे पास है कैश कार्ड और काउस इसमें जो है क के बाद है डोक्स डोक्स में क्या होगा इसमें आने वाले बिजनेस जो है लोस को जो है पर दरशित करते हैं ठीक है जो डोक्स है इसमें जितने भी बिजनेस आते हैं वो हमारे पास लोस को जो है शो करते हैं ठीक है तो इसमें हमने क्या पढ़ा कि फोर मैट्रिक्स के बारे म हमने पड़ए जिसमें है स्टार को शन suburbs कैश्कारड और काउस जिसको बोलते हैं डॉक टिक है तो आगे देख लेते हैं किसमें क्या हुआगा अगे पास से सेकंड मोडल जी इए मोडल हमारे पास क्या होता है इसे जर्नल इलेक्टरिक का बहु आयामी पोर्ट फोलियो नियोजन ग्रीड हम कहते हैं ठीक है क्या कहते हैं से जर्नल इलेक्टरिक का बहु आयामी पोर्ट फोलियो नियोजन ग्रीड ठीक है इसका जो रिलेशन है वो कि अधारों पर डिवाइड करती है ठीक है कौन कौन से दो अधारों पर करती है उद्योग अकर्षन इंडस्ट्री जो है ट्रेक्शन एंड कंपनी की व्यावसाइक सद्रीड था ठीक है कंपनी की क्या है व्यावसाइक सूद्रीड था ठीक है तो यह हमारे पास बेसिकली जो है चोटे से जो दो मोडल है यह जिनके बारे में हमने जो है आज पढ़ा जिसमें हमने प्रोडक्ट मिक्स ग्रीड के एकोर्डिंग जो हमने BCG पोर्टफोलियो जो एनलाइसिस है उसको देखा और अब हमारा लेटेस्ट जो वीडियो है उनके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे थैंक यू सो मच